नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चानल श्री गुरू चरण पर हम श्री गुरू चरण चानल पर रुजाना एक लेटिस्ट वीडियो अपलोड करते हैं अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर लें जिससे आपको हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो सबसे पहले देखने को मिलें यह दैनिक लव राशी फल चंद्रमा की गर्णा पर अधारित है आप लव राशी फल के माध्यम से अपने प्रेम जीवन और विवाहिक जीवन से विजुड़ी भविश्वारी को जान सकते हैं मेश लव राशी फल आज के दिन आपका मन बिचलित होगा अपने मूड बदलने के लिए समाजिक मेल जोल का सहारा लें ससुरार वालों से आज संबंद बिगड़ सकते हैं परिवार में आज कई बार तनाव का वातवरंड बन सकता है अपने मतापिता की भावना का खयाल रखें अब विवाहितों के लिए विवाहा का योग नस्दीक दिख रहा है आज आप अपने प्रेमी को प्रपोस कर सकते हैं ब्रिशव लवराशी फल बिवाहित जातक आज के दिन अपने जीवन साथी के साथ प्रेम और रोमांस के छड़ व्यतीत करेंगे आपके प्रेम सम्मंदों के कारण परिवार में मन मुटाव हो सकता है लेकिन अगर आप अपने बिवेक से कारे करेंगे तो स्तिती सुधर सकती है नौकरी में तबादला हो सकता है जिसके कारण आपके प्रियतम या साथी के बीच मन मुटाव हो सकता है मिथुन लवराशी फल आज आप गुस्से में कोई कारें ना करें अनिता परिशानी हो सकती है सूच समझ कर फैसला लें विवा के लिए अच्छा समय चल रहा है पर अंतु आज प्रियतम से निराशा मिल सकती है अपनी भावना व्यक्त करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा ले सकते है करक लव राशी फल आज आपका दिन अच्छा बुज़रने वाला है लेकिन साती के साथ फाल्तू की किसी वाद विवाद में ना उलजे नहीं तो बात बढ़ सकती है आज आप अपने प्रियतम के साथ आनंद के पल बिताएंगे करक राशी के जातक भाव के बहुदार प्रवित्ति के होते हैं अपने दिल की बात आज अपने साती के साथ व्यक्त करें सिंग लव राशी फल आज आप अपने प्रेम को उजागर कर सकते हैं आपके लिए आज का दिन शुब है आपकी इस खबर से पारिवार में खुशी की लहर चा जाएगी अपने साथी को परिवार से मिलाने का आज उचित दिन है जिन लोगों की शादी की बात चल रही है उन्हें आज काम्याबी मिल सकती है आज के दिन खुशी के कारण आप फिजूल खर्च ज्यादा कर सकते है कन्या लवराची फल आज आपकी जीवन साथी की सेहत खराब सकती है जिसके कारण जिकिस्सा समबंधी खर्चों में बढ़ोत दिया सकती है आज के दिन आप अपनी गल्फरेंट को अधिक समय नहीं दे पाएंगे जिस कारण आपका मन उडास हो सकता है मन को शांत रखें लिविन रिलेशन में रहने वाले साथीयों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है तुला लवराची फल आज आप राजनीती के छेत्र में नेतरत प्राप्त कर सकते हैं बेवाहिक जीवन में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन देखने को मिल सकते हैं परिवार में सुख शांती बनी रहेगी और आज आप किसी स्वजन को याद करके भाबुक रहेंगे आज के दिन आप अपने साथी के साथ लंबी ड्राइब पर जा सकते हैं या पार्टी कर सकते हैं इससे आपके संबंद में मधूरता आएगी रिष्चिक लवराशी भल प्रेम संबंदों में मधूरता भड़ती दिख रही है योगा वर्ग आज के दिन अपने लव पार्टनर के साथ समय का सदुपयोग करें जीवन साथी के साथ कोई नया प्लान या योजना बना सकते हैं साथ ही उनकी सलहा आपके व्यापार में प्रगती लाएगी अपने साथी की प्रदिबा का गलत अकलन निकता ही ना करें माताक पिता के साथ यादरा का योग बनता दिख रहा है धनू लवराशिफल नए लव पार्टनर पर जुलूरत से ज़्यादा भरोसा ना करें धोका मिलने के असार नज़रा रहे हैं पुराने संबंदों पर विश्वास बनाए रखें किसी पुराने मित्र से मुलाकात हो सकती है अपने कार में अपना 100% दें क्योंकि आपके प्रगति का समय चल रहा है मालक्ष्मी की कृपा आप पर बनी है इस समय कुछ लोग आपके कारे की सरहना करेंगे और कुछ लोग आलोचना कर सकते हैं मकर लवराशिफल जीवन साती का स्वास्त विकार हो सकता है जीवन की पुरानी समस्या इन समस्या आपके सामने आकर खड़ी हो गई है लेकिन अपनी बुद्धी विवेक और ज्ञान से उस परिशानी को खतम कर सकते हैं प्रेमी के साथ ब्रह्म की सिथी पैदा हो सकती है आज के दिन आप अपने आप को असुरक्षित मैसूस कर सकते हैं अपनी चवीकु सही ठंक से लोगों के सामने प्रस्तुत करें कुम्भ लवराशी फल आज मातर पेदा के साथ ज्यादा समय वितीत करेंगे आज आपके परिवार में सभी मांगले कारे पूर्ण होने की संभावना नज़र आ रही है किसी कारण आपके आर्थिक खर्चे वारण हो जाएगा आज का पूरा दिन आप मौज मस्ती वा आनंद के मूड में रहेंगे परिवार को पूरा समय देने का प्रयास करें अतियुच साहित होकर कोई अनैतिक कारणा करें दोस्तों हमारे द्वारा दीगई जानकारी यदि आपको पसंद आई हो तो श्री गुर करना ना भूलें